हेलो दोस्तों, मेरा नाम राहुल है। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपने AWS में कैसे हम EC2 instance पर website होस्ट करते हैं। सो दोस्तों, आज की वीडियो में सिंपली हम जानेंगे कैसे हम Route 53 का यूज करके एक हम domain, domain पहले या तो Route 53 के दो से ले, ले सकते हैं या फिर किसी और भी जो हमारे रजिस्ट्रार है उनसे लेके हम उस domain के domain से क्या करेंगे, हम उस website को एक्सेस करेंगे। ओके, सो दोस्तों, हम सबसे पहले चलते हैं अपने AWS के मैनेजमेंट कंसोल पर और हम यहाँ पर अपने AWS के मैनेजमेंट कंसोल को लॉगिन कर लेते हैं। AWS console login. Okay, AWS के कंसोल को यहाँ से हम लॉगिन करेंगे and sign in to the console. Okay, click on sign in to the console. यहाँ पर दोस्तों जैसे ही हम अपने कंसोल पर लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर हमें रूट यूजर, रूट यूजर से लॉगिन करेंगे। ओके, इसके बाद पासवर्ड हमें यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद हमें एमएफए डालना होगा, एमएफए कोड। ओके, जो कि हमारे 6 डिजिट का एमएफए कोड होगा वह हमें यहाँ पर डालना होगा। ओके, वेट कर लेते हैं हम और अपनी जो डिवाइस है उससे एमएफए कोड को हम यहाँ पर डाल देते हैं। ओके, सो यहाँ पर हम एमएफए कोड एंटर करते हैं two double three one three one. Okay, so दोस्तों हमें यहाँ पर हम अपने AWS के मैनेजमेंट कंसोल पर आ गए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें करना क्या है यहाँ पर कि एक EC2 instance में, EC2 instance में web server IIS को इंस्टॉल करना है और उसमें एक हम website क्रिएट करेंगे, website बनाएंगे वहां पर और उस website को हमें domain, domain से क्या करना है, रजिस्टर करना है और फिर हमें एक्सेस करना है, domain के थ्रू उस website को एक्सेस करना है। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे कि यह, यह प्रोसेस हम किस प्रकार कर पाएंगे। सो सबसे पहले इसके लिए हम एक EC2 instance create कर लेते हैं। ओके, सो आप लॉन्च इंस्टेंस पर क्लिक कीजिए। ओके, फॉर द सिंप्लिसिटी के लिए हम एक विंडोज का, विंडोज का इंस्टांस, इंस्टांस ले लेते हैं और हम इस सर्वर को नेम दे देते हैं web server. ओके, एंड हम इसके बाद जो इमेज लेते हैं विंडोज की ले लेते हैं, जो लेटेस्ट इमेज है विंडोज की हमारी विंडोज 2022। ओके, एंड इसके बाद हमें यहाँ पर ओके टी टू माइक्रो ही रहने दे दीजिए, फ्री टीयर में एलिजिबल है। एक की पेयर बना लीजिए आप। ओके, क्रिएट न्यू की पेयर, हम इसको नेम, नेम दे देते हैं बिन की। ओके, एंड आफ्टर डेट आप इसमें क्रिएट की पेयर पर क्लिक कीजिए।
ओके, एंड यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग में आपको कुछ नहीं करना है। आ, ओके, यहाँ पर चाहें तो आप सबनेट में यहाँ पर वन ए ले लीजिए। Okay, availability zone one A ले लीजिए और ऑटो असाइन पब्लिक आईपी यहाँ पर इनेबल होना चाहिए। इसके बाद यदि आप कोई सिक्योरिटी, security group बनाना चाहते हैं, यदि आप डिफ़ॉल्ट लेना चाहते हो तो डिफ़ॉल्ट भी ले चक-, ले सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक security ग्रुप बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम इसको नेम दे देते हैं my S G, my security group. Okay, and इसमें हमने आरडीपी इनेबल कर दिया। आरडीपी के साथ साथ हमें यहाँ पर एचटीटीपी भी इनेबल करना होगा, तो यहाँ पर आप एचटीटीपी को भी इनेबल कर दीजिए। ओके, एंड यहाँ पर हम एनीवेयर करते हैं एंड जस्ट लॉन्च instance पर क्लिक कीजिए। सो दोस्तों, यह हमारा EC2 instance create हो रहा है। अब हमें क्या करना है, इसके साथ साथ हम इसके साथ साथ जब तक है यह हमारा EC2 instance create हो रहा है तब तक हम चलते हैं अपने Route 53 पर। ओके, और यहाँ पर हम हमें जो अपना जो होस्टेड जोन क्रिएट करना है वह जब तक हम अपना होस्टेड जोन बना लेते हैं। Okay, create, create hosted zone. यहाँ पर होस्टेड जोन, जोन में जब सबसे पहले हमें जो नेम देना होगा, domain name, वह हमें वही domain name देना होगा जो कि आपने domain खरीदा हुआ है। जैसे हमने अपने रजिस्ट्रार, जैसे कि हमने गोडैडी से एक domain खरीदा हुआ है, सो सेम नेम आपको यहाँ पर वही सेम नेम देना है। जैसे हमारे domain का नेम है techlaptocare, techlaptocare dot site, यह हमारे domain का नेम है। ओके, यदि आप यहाँ पे कोई डिस्क्रिप्शन देना चाहते हैं, जैसे हमने दे दिया कि this hosted zone, okay, this hosted zone is for my website W W W dot tech lapto, techlaptocare dot site, हमने इसको ये डिस्क्रिप्शन दे दिया। ओके, इसके बाद आ, आप इसको पब्लिकली, मतलब कि पूरे वर्ल्ड में देखना चाहते हैं तो इसको आप पब्लिक होस्टेड जोन रखिए। ओके, इसके बाद क्रिएट होस्टेड जोन पर आपको सिंपली क्लिक करना है, तो आपका होस्टेड जोन यहाँ पर क्रिएट हो गया है। ओके, इसके बाद का नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर क्या रहेगा, नेक्स्ट स्टेप रहेगा आपको क्या करना है यहाँ पर कि जो आपने, जो आपका रजिस्ट्रार है, जैसे हमारे केस में यहाँ पर हम देख सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर हमने गोडैडी से, गोडैडी से क्या किया है कि अपना जो domain name है वह गोडैडी से पर, परचेज किया है। ओके, सो न्यू टैब में हम गोडैडी पर चलते हैं। ओके, न्यू टैब, टैब में हम गोडैडी ओपन करते हैं एंड आफ्टर that हमें यहाँ पर चेक करते हैं domain है। हमें यहाँ पर क्या चाहिए, हमें यहाँ पर name server, name server option. So okay, आप यहाँ पर domain पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको one second, there are no domain in the work space. Okay, यहाँ पर जाइए आप और यहाँ पर आपको अकाउंट पर जाइए और यहाँ पर माई अकाउंट एंड सेटिंग, यहाँ पर कहीं आपको है, आपको domain शो हो रहा है। इसके अलावा आप यहाँ पर कहाँ जा सकते हैं, ओके डैशबोर्ड में चलिए चलते हैं पहले हम। और यहाँ पर डैशबोर्ड में website मार्केटिंग, ओके यहाँ पर my product, okay my product पर क्लिक कीजिए। And after that my product पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अपना आपका domain शो हो जाएगा। आप अपने domain पर क्लिक कीजिए। ओके एंड जैसे ही आप अपने domain पर क्लिक करेंगे, ओके एंड यहाँ पर आप इसको स्क्रॉल डाउन कीजिए, domain सेटिंग, एंड यहाँ पर हमें domain का डिटेल चाहिए है, get S S L, find a new domain, यहाँ पर मैनेज domain, यहाँ पर आप चेक कर सक देख सकते हैं कि मैनेज domain का एक ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कीजिए। ओके एंड यहाँ पर डो, मैनेज domain के पास के बाद आपको यहाँ पर नेम सर्वर का डीएनएस, हाँ डीएनएस का ऑप्शन शो हो रहा होगा, डीएनएस पर क्लिक कीजिए। एंड डीएनएस के बाद यहाँ पर जस्ट आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर नेम सर्वर का ऑप्शन शो हो रहा है, नेम सर्वर पर क्लिक कीजिए। और अब हमें यहाँ पर क्या करना है कि चेंज नेम सर्वर पर क्लिक कीजिए। ओके चेंज नेम सर्वर पर क्लिक कीजिए और जो यह ओल्ड ओल्ड नेम सर्वर यहाँ पर एडेड हैं, ओके सो इनको रिमूव कर दीजिए और I will use my own name server. Okay यहाँ पर गोडैडी के नेम सर्वर भी आप देख रिकमेंडेड है, लेकिन हम अपने ओन नेम सर्वर हम यूज करना चाहते हैं। ओके सो आप चाहें तो इनको हटा दीजिए। ओके ओके इनको हटा भी सकते हैं, वन सेकेंड। ओके यहाँ से हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें नेम सर्वर ऐड करने होंगे। कहाँ से? यह हमें नेम सर्वर मिलेंगे अपने Route 53 पर, जो हमने अभी होस्टेड जोन बनाया है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो चार हमारे नेम सर्वर हैं इनको आप कॉपी कीजिए वन बाय वन। एंड जैसे हमने इसको कॉपी किया और जस्ट आप इसको यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। एंड जो लास्ट में डॉट लगा हुआ है इसको आप रिमूव कर दीजिए। अगेन सेकंड नेम सर्वर को आपको इसी प्रकार कॉपी करना है।
ओके, कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, जस्ट यहाँ पर कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर इसको भी अगेन पेस्ट करना है एंड डॉट को रिमूव कर देना है। इसके बाद जस्ट आप अगेन आइए और यहाँ पर जस्ट आप इसको कॉपी कीजिए एंड और यहाँ पर आप अगेन ऐड नेम सर्वर पर ओके एंड इसके जो लास्ट में डॉट लगा हुआ है उसको आप रिमूव करते जाइए। Okay, add name server, last जो नेम सर्वर है उसको भी हम ऐड कर देते हैं। जस्ट आप इसको कॉपी कीजिए एंड इसको कॉपी करने के बाद आप जो आपका रजिस्ट्रार है उसमें ऐड कर दीजिए एंड यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके जो आपके जो AWS के नेम सर्वर हैं वह जो आपके आपका जो रजिस्ट्रार है, जैसे कि हमारा हमारे केस में गोडैडी है, उस पर रजिस्टर्ड हो जाएंगे। Your request is in progress. Okay, आप इसको रिफ्रेश कीजिए। ओके, सो यहाँ पर नेम सर्वर पर अगेन नेम सर्वर पर आइए और चेक कर लीजिए क्या आपके नेम सर्वर यहाँ पर शो हो रहे हैं, AWS के नेम सर्वर। ओके, हाँ, यहाँ पर हमारे AWS के नेम सर्वर शो हो रहे हैं। ओके, सो इसके बाद हम चलते हैं अपने, यहाँ पर हमने नेम सर्वर को ऐड कर दिया है। अब हम चलते हैं अपने EC2 instance पर और EC2 instance पर हम web server IIS install करते हैं और वहां पर एक हम website क्रिएट करते हैं। ओके, website बनाते हैं। ओके, तो सबसे पहले हमें अपनी EC2 instance को कनेक्ट करना होगा। तो इसको कनेक्ट करने के लिए सिंपली आप कनेक्ट पर क्लिक कीजिए। इसके बाद RDP client और पासवर्ड को, सबसे पहले आपको पासवर्ड को डिक्रिप्ट करना होगा। गेट पासवर्ड पर क्लिक कीजिए, अपलोड प्राइवेट की फाइल पर क्लिक कीजिए एंड यहाँ पर आपने जो प्राइवेट की फाइल डाउनलोड की हुई है उसको जस्ट यहाँ पर अपलोड कर दीजिए एंड डिक्रिप्ट पासवर्ड पर क्लिक कीजिए। ओके, आपके पास एक पासवर्ड आया होगा, इसको जस्ट कॉपी कर लीजिए और कॉपी कर कर आप इसे नोट पे, पेड पर पेस्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद RDP file को डाउनलोड कर लीजिए और इसे ओपन कीजिए एंड इसके बाद जो आपके पास जो आपने कॉपी किया हुआ है पासवर्ड, उस पासवर्ड को यहाँ पर पेस्ट करना होगा। ओके, जस्ट ओके पर क्लिक कीजिए एंड यहाँ पर हम अपनी RDP file पर, हाँ, हमने जो RDP, okay, सो हम अपने विंडोज सर्वर पर आ चु-, आ चुके हैं। ओके, सो हमें यहाँ पर विंडोज सर्वर में क्या करना है, हमें यहाँ पर विंडोज सर्वर में ऐड रोल्स एंड फीचर में web server IIS नाम का एक रोल्स होगा, उसको हमें क्या करना है, हमें उसको इंस्टॉल करना है। और इसके बाद हम कोई भी टेम्पलेट बोल सकते हैं या टेम्पलेट या कोई भी website. सो आपको इंटरनेट पर किसी भी आपको इंटरनेट पर वेब कोई भी website बनानी है तो सबसे पहले आपको वहाँ पर इंटरनेट पर टेम्पलेट मिल जाएगी। तो आप इंटरनेट से कोई भी सैंपल टेम्पलेट डाउनलोड कर लीजिए और फिर उसको आप एडिट करके एडिट करके और यहाँ पे सिंपली तरीके से आप उसको एक ब्यूटीफुल website आप अपनी बना सकते हैं। ओके, तो हम अपने जो विंडोज सर्वर है विंडोज सर्वर में आ गए हैं। ओके, यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर सबसे पहले हमें अपने विंडोज सर्वर में सर्वर मैनेजर को ओपन करना होगा। ओके, सो हम यहाँ पर सो सर्वर मैनेजर को ओपन करने के लिए आप सिंपली या तो सर्च बार पर क्लिक कीजिए और टाइप कीजिए सर्वर मैनेजर। यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं server manager, server M A N A G E R, okay and यहाँ पर हमारा सर्वर मैनेजर ओपन हो रहा है। जैसे ही हमारा सर्वर मैनेजर ओपन हो जाएगा, यह लोड होने में थोड़ा टाइम लेगा। जैसे ओके, सो हमारा यहाँ पर सर्वर मैनेजर ओपन हो गया है। जब तक हम इसका ओवरव्यू थोड़ा आपको दे देते हैं, इस सर्वर मैनेजर में आपको क्या-क्या मिल जाएगा। यहाँ पर यह सर्वर मैनेजर का डैशबोर्ड है। इसके बाद यहाँ पर लोकल सर्वर, ऑल सर्वर्स, जितने भी सर्वर्स होंगे वो शो हो जाएंगे। और जो आपको यहाँ पर इस जो लोकल सर्वर है इसको configure करने के लिए ऐड रोल्स एंड फीचर, इसके अलावा और भी जैसे आपको टूल्स वगैरह चाहिए तो यहाँ से आप टूल्स ले सकते हैं, मैनेज, ओके। यहाँ, यहाँ पर आपको क्या नोटिफिकेशन वगैरह शो होंगे। ओके, सो इसके बाद हमें रोल्स, हमें यहाँ पर क्या करना है, web server I S S, I I S को इंस्टॉल करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, या तो आप यहाँ पर मैनेज पर क्लिक करके मैनेज पर क्लिक करके ऐड रोल्स एंड फीचर पर क्लिक कर सकते हैं, या आप सिंपली जो आपका डैशबोर्ड शो हो रहा है यहाँ पर सेकंड नंबर पर ऐड रोल्स एंड फीचर का ऑप्शन शो हो रहा है, आप इस ऐड रोल्स एंड फीचर पर क्लिक कीजिए। Okay and click on next, okay and click next. इसके बाद आपको ओके नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। इसके बाद हमें यहाँ पर web server I I S को इंस्टॉल करना है। ऐड फीचर पर क्लिक कीजिए, नेक्स्ट पर क्लिक कीजिए, नेक्स्ट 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 और इंस्टॉल पर क्लिक कीजिए। सो, यहाँ पर हमारा web server I S install हो रहा है जब तक, तो तब तक मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि कैसे आपको कोई सैंपल टेम्पलेट इंटरनेट से डाउनलोड करना है। तो ओके, सो जब तक हमारा आई I S install हो रहा है आइए चलते हैं। तो आप सिंपली गूगल पर टाइप कर सकते हैं कि कोई भी ले सकते हैं आप कि free sample template, free sam free sample free sample template, okay, free sample templates templates और you can you can type free sample free sample that one you can type also कि free education website template download. Okay, so यहाँ पर आपको बहुत सारी बहुत सारे website शो हो जाएंगी जहाँ से आप टेम्पलेट डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कोई एजुकेशन website की टेम्पलेट चाहिए तो आप यहाँ से जस्ट क्लिक कीजिए। ओके, एंड कोई भी वेब, website आप चाहते हैं कि बनाना चाहते हैं तो जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, इस पर जस्ट आपको क्लिक करना है। जैसे आपने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर आपको डाउनलोड का आइकन शो हो जाएगा। ओके, डाउनलोड, और सो आप यहाँ से उस टेम्पलेट को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद जस्ट आपको जो हम मैं आपको ये स्टेप बताऊंगा वह स्टेप आपको फॉलो करने हैं और आप एक ब्यूटीफुली website क्रिएट कर सकते हैं। ओके, सो हम चलते हैं अपने सर्वर पर और चेक कर लेते हैं कि क्या हाँ, इस क्या क्या हमारा जो सर्वर है सर्वर पर web server आया है, इंस्टॉल हो गया है नहीं। ओके, अभी यह इंस्टॉलेशन प्रोसेसिंग में है। ओके, सो हमें थोड़ा वेट कर लेते हैं जब तक कि यह इंस्टॉलेशन प्रोसेसिंग में है। इसके बाद हमें करना क्या हुआ, जैसे ही हमें यहाँ पर website को क्या कर देंगे, होस्ट कर देंगे। ओके, है कंप्लीट हो गया है। अब हमें जो website है हमारी टेम्पलेट है, सबसे पहले हम यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर पर चलते हैं। ओके, एंड यहाँ पर हमें आपको क्या, आपको सी ड्राइव में आना है सबसे पहले और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो हो जाएगा आईनेट पब और यहाँ पर ट्रिपल डब्ल्यू रूट और यहाँ पे जो फाइल्स होंगी आपको इन फाइल्स को डिलीट कर देना है। और आप जो इंटरनेट से डाउनलोड करेंगे टेम्पलेट, जैसे आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे उसको आप जस्ट अगर जिप फाइल में है तो अनजिप करके और जस्ट आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। जैसे मेरे पास मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी हुई है फ्री टेम्पलेट, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ से टेम्पलेट को उठाऊंगा, इसको कॉपी करूंगा। Okay, one second, website template, इसको जस्ट मैंने यहाँ से क्या किया, कॉपी किया, जस्ट इसको कंट्रोल सी ऑल एंड यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर जस्ट आपको क्या करना है, इस पाथ पर आपको अपनी website का जो भी कंटेंट है वह आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। जैसे ही आपने website के कंटेंट को यहाँ पर पेस्ट कर दिया है, ओके, अभी हमने इसके कंटेंट को यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अब हमें यहाँ पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, हमें सिंपली यहाँ पर इसको क्या करना है, ओके, मे बी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, index dot H T M. Okay, so simply हम इसको क्लोज कर देंगे। एंड आफ्टर that हमें इस आरडीपी फाइल की, आरडीपी की भी सर्वर में ज़रूरत नहीं है, अब सर्वर की ज़रूरत नहीं है तो हम इसको क्लोज कर देंगे, आरडीपी की ज़रूरत नहीं है। ओके, अब हमें क्या करना है, अब हम आएंगे सिंपली अपने यहाँ पर aws पर और इसका जो पब्लिक आईपी एड्रेस है, जो हमारा EC2 instance है, इंस्टांस पर आएंगे हम और इस इंस्टांस के पब्लिक आईपी एड्रेस को, ओके, इसके पब्लिक आईपी एड्रेस को हम कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट करेंगे। और जैसे ही हमें इसके पब्लिक आईपी एड्रेस को यहाँ पर पेस्ट करेंगे और थोड़ा वेट कर लेते हैं, देख, जैसे ही हमने इसके पब्लिक आईपी एड्रेस को यहाँ पर पेस्ट किया तो एक website शो होने लगी है, बहुत ही ब्यूटीफुल website शो होने लगी है। तो इस प्रकार से आप website बना सकते हैं, लेकिन हम आज की वीडियो में इसको एडवांस में जानना चाहते हैं। एक्चुअली हमने यह तो कर दिया, लेकिन हम इसको आईपी एड्रेस से सर्च ना कर कर अपने domain से सर्च करेंगे और यही website हमें शो होनी चाहिए। ओके, तो यहां तक ओके, तो हम चलते हैं अपने Route 53 में। ऑलरेडी हमने नेम सर्वर वगैरह ऐड कर दिए हुए हैं। अब हमें एक वर्क काम करना और यहाँ पर रह गया है। ओके, सो हम चलते हैं होस्टेड जोन पर। यहाँ पर हमें क्या बनाना होगा, रिकॉर्ड बनाना होगा। रिकॉर्ड या आप बोल सकते हैं रिकॉर्ड सेट। तो आप अपने जो होस्टेड जोन है उसको आप पर चलते हैं और यहाँ पर आपको क्रिएट रिकॉर्ड का ऑप्शन शो हो रहा होगा, आप इस क्रिएट रिकॉर्ड पर क्लिक कीजिए। ओके, इसके बाद आप यहाँ पर सब domain कुछ देना चाहते हैं तो दे सक, दे सकते हैं, जैसे सब domain में डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, लेकिन हम यहाँ पर अभी कुछ नहीं दे, देना चाहते हैं। ओके, इसको हम ए होस्ट ए ही रखते हैं। ओके, इसके बाद आपको अपनी जो आपका EC2 instance है उसका पब्लिक आईपी एड्रेस आपको यहाँ पर पेस्ट करना होगा। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पर कोई, कोई चेंजेस नहीं करना है, आपको यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं करना है और यहाँ पर क्रिएट रिकॉर्ड पर क्लिक कर देना है। ओके, सो यहाँ पर है हमारा रिकॉर्ड क्रिएट हो गया है। So now my record hit, record is created. अब हमारा यहाँ पर रिकॉर्ड क्रिएट हो गया है। इसके बाद हम चलते हैं कहाँ पर, एक सेकंड, इसको हम रिफ्रेश करते हैं और अभी हम चेक कर लेते हैं hosted zone detail. Okay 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 okay, so यहाँ पर इसका कंडीशनिंग में भी एक्टिव शो हो रहा है। Okay, record 3 record, okay, यहाँ पर हमने कर दिया है, इसको हमने दे कर दिया है। ओके, सो हमें यहाँ पर क्या करना है, अब record for TechLaptocare site was successfully created. View status पर आएंगे अपन तो यहाँ पर इन, इन सिंक, यानी कि यह सिंक हो गया है। ओके, तो इसको हम रिफ्रेश करते हैं। लेट्स ट्राई टू चेक क्या है हमारा वर्क कर रहा है या नहीं। टेक laptocare dot site. Okay, थोड़ा वेट करेंगे हम। एक्चुअली क्या होता है इसमें कि इसमें जो ये डीएनएस की Route 53 की सर्विस है, यह थोड़ा रेप्लिकेट होने में थोड़ा टाइम ले लेती है। कभी-कभी ज़्यादा टाइम लग जाता है, कभी-कभी तुरंत हो जाता है। जैसा आप देख सकते हैं कि tech laptocare dot site, tech laptocare dot site जैसे ही हमने आपको सेंड, जैसे ही हमने यहाँ पर ब्राउजर पर डाला तो देख सकते हैं आप कि बहुत ही ब्यूटीफुल website यहाँ पर शो हो गई है। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम, कैसे हम एक ब्यूटीफुल website, एक ब्यूटीफुल website बना सकते हैं और उस website को हमने EC2 पर उसके कंटेंट को डाला और वाया हम अपने domain से, domain से उसको क्या कर, कर, कर सकते हैं, एक्सेस domain का यूज करके। ओके, सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू दोस्तों, वेलकम.